हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हमारी जो एक्सरसाइज चल रही है 12.2, उसका क्वेश्चन नंबर जो है हमारा 13, जो पेज नंबर एनसीईआरटी की बुक पे 231 पे दिया हुआ है, इंग्लिश मीडियम वाली बुक पे। तो स्टूडेंट यहाँ से हम अपना क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखिए, और जो हमारी एक्सरसाइज चल रही है, एक्सरसाइज क्या है हमारी, एरिया रिलेटेड टू सर्किल है। तो स्टूडेंट आज हम इसके क्वेश्चन नंबर 13 जो है और क्वेश्चन नंबर 14 दोनों को कंप्लीट करेंगे, जिससे कि हमारी 12.2 कंप्लीट हो जाएगी और नेक्स्ट उसके साथ में हम 12.3 को सॉल्व करेंगे। तो स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है हमारा ए राउंड टेबल कवर। एक राउंड जो है हमारा एक ये टेबल कवर है। Cover has a six equal design, six इसके अंदर इक्वल ये रेड कलर से जो बनी हुई है ये डिजाइन है। Show in the figure the radius of the cover is 28 centimetre. तो स्टूडेंट यहां से देखिए इसकी रेडियस जो है वो कितनी है हमारी 28 सेंटीमीटर है। ये इसका सेंटर मान लेंगे हम ओ, और यहां से इन डिजाइन्स को हम एक रेडियस दे देते हैं। जो इसकी रेडियस कितनी दी हुई है 28 सेंटीमीटर हमें, हमें गिवन है। Find the cost of the making design at the rate of the rupees point three five, point three five rupees per centimetre square की इसकी डिजाइन की जो ये साइड के बॉर्डर पे जो डिजाइन हो रही है स्टूडेंट, इसकी डिजाइन का जो है हमें ये कॉस्ट फाइंड आउट करनी है। तो स्टूडेंट यहाँ पर हम अपने इस डायग्राम को कुछ नाम दे देते हैं ओ, और यहाँ पर इसे ए दे देते हैं, <laughs> ये पी और ये हो गया हमारा बी। तो स्टूडेंट यहां से अब हमें इसके अंदर करना क्या होगा, सबसे पहले अगर हम इसे डिजाइन का ये जो साइड पे जो डिजाइन है सिर्फ इनका ही हमें एरिया फाइंड आउट करना है और इनकी जो लेबर चार्जेस जो है वो 0.35 रुपीज पर सेंटीमीटर स्क्वायर का हमें गिवन है। तो जो सबसे पहले हम एक ओवरव्यू अपने क्वेश्चन का तैयार कर लेते हैं। जैसा कि मैं आपको पहले बताता हूं कि सबसे पहले हमें क्वेश्चन का एक ओवरव्यू तैयार करना होता है। तो ओवरव्यू में क्या करेंगे, सबसे पहले हम स्टूडेंट क्या करेंगे, हम इसका जो हमारा ट्राइंगल जो बन रहा है यहाँ पर ए पी बी, इसका एरिया फाइंड आउट करेंगे। फिर सेक्टर जो है हमारा सेक्टर ओ ए पी बी का एरिया फाइंड आउट करेंगे, यानी कि सेक्टर जो आ जाएगा, हम यहां पर एक रफ वर्क कर लेते हैं। क्या करना है हमें, यहां पर हम निकालेंगे ओ ए पी बी का एरिया माइनस इसमें से <coughs> हम एरिया कर देंगे ए पी बी, जो हमारा ट्रायंगल जो बन के आएगा इसका एरिया। तो इसके बाद में जो हमें एरिया आ जाएगा, एरिया हमारे पास में फाइंड आउट हो जाएगा ए पी बी का, जो हमारे पास में ए पी बी जो हमारी डिजाइन है इसका एरिया निकल के हमारे पास आ जाएगा। अब इस एरिया को देखिए, ये तो हमारा एक एरिया है, ऐसे हमें 6 दिए हुए हैं। तो student area of Area of A P B, इसका एरिया निकालने के बाद में सिक्स की हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास में टोटल एरिया आ जाएगा डिजाइन का। और फिर उसके अंदर जो उसकी लेबर चार्ज जो है पॉइंट थ्री फाइव जो हमें दी हुई है या zero point three five rupees per centimetre square की जो लेबर चार्ज है हम उसकी मल्टीप्लाई कर देंगे। तो स्टूडेंट क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, कुछ इसी तरीके से हम क्वेश्चन को करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है यहाँ पर स्टूडेंट कि यहाँ पर जो हमारे सेंटर पर, सेंटर पे जो कितने डिग्री का एंगल बन रहा है वो हम निकालेंगे। हम जानते हैं सेंटर पर <laughs> स्टूडेंट तो सेंटर पर जो एंगल जो बनता है, सेंटर पर एंगल कितने का बनेगा स्टूडेंट, देखिए टोटल जो बनता है वो बनता है 360 का, और अपॉन इसके पार्ट कितने हो रहे हैं, one two three four five six. तो स्टूडेंट ये सिक्स से हम इसे डिवाइड कर देंगे तो हमारा जो एंगल जो आ जाएगा सेंटर का वो कितना आ जाएगा, 60 डिग्री आ जाएगा। तो यहां पर थीटा की जो वैल्यू है वो कितनी निकल के आ जाएगी हमें, 60 डिग्री। तो यहां से स्टूडेंट हमें अपने सेंटर का जो एंगल है वो भी हमें पता चल गया है। अब यहां पर इससे आगे हमें करना क्या है, अब हम निकालेंगे एरिया ऑफ इन, सबसे पहले in triangle O A P, O A B, sorry O A B. तो स्टूडेंट यहां पर हम देखेंगे कि हमारी जो रेडियस जो है ये कितनी दी हुई है हमें 28 सेंटीमीटर, यानी कि ओ बी। तो यहां से हम देख लेंगे ओ बी is equal to कितनी हो जाएगी, क्योंकि दोनों रेडियस हैं, ओ ए इक्वल टू कितनी हो जाएगी ओ ए। तो स्टूडेंट यहां से हमें पता चल रहा है कि ओ ए बराबर क्या है, ओ बी है। ओ ए बराबर क्या दी हुई है हमें, ओ बी दी हुई है। अब स्टूडेंट हम करेंगे क्या, अब हम अपने इस ट्रायंगल के जो है तीनों एंगलों को फाइंड आउट करेंगे, यानी कि angle O A B plus angle O B A plus angle A B O, तीनों एंगलों को यहां, यहां पर देखिए अब O A B, A B O और फिर कौन सा निकालेंगे हम, ए ओ बी। तो तीनों एंगलों को हम फाइंड आउट कर लेते हैं। यहां पर हमें ये एंगल कितना दिया हुआ है, 60 डिग्री दिया हुआ है। तो स्टूडेंट यहां से देख ले, <laughs> हम अपने एंगल में, एंगल में देख लेते हैं तो हमारे क्या है, हमें एंगल ए, ए ओ बी जो है, ए ओ बी, ए ओ बी कौन सा है, ए ओ बी जो है हमारा, ये एंगल कितने का दिया हुआ है हमें स्टूडेंट, हमारे एंगल जो है हम दोबारा से नोट करते हैं, एंगल हमें गिवन है यहां से angle O A B, O, O A B है। अब यहां से हमें कौन से अपने एंगल लेने हैं, एंगल ओ बी ए, ये जो हो जाएगा हमारा, देखिए ओ ए बी जो है एंगल, ये ओ बी ए के इक्वल हो जाएगा। क्यों, क्यों हो जाएगा स्टूडेंट, क्योंकि ओ ए बराबर ओ बी है। तो यहां से क्यों हो जाएगा ये, क्योंकि ओ ए बराबर क्या है, ओ बी, जो कि हम पहले नोट कर चुके हैं। तो यहां से स्टूडेंट हमारे पास क्या होगा कि हम इन एंगलों को बराबर कर लेंगे तो हमें यहां से ये पता चल जाएगा O A B is equal to कितना है हमारा, 60 डिग्री है। O A B E, O A B कितना है हमारा स्टूडेंट, 60 डिग्री आया है। अब 60 डिग्री निकालने के बाद में अब हम तीनों एंगलों को यूज कर लेते हैं, तो यहां से कितना हो जाएगा angle O A B plus angle O B A plus क्या हो जाएगा यहाँ से एंगल, तीसरा एंगल हो जाएगा हमारा angle A O B equal to, देखो sum of three angle, sum of all three angles of triangle equal to कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि हमारा कितना 180 डिग्री का। अब देखिए दोनों एंगल, क्योंकि यहाँ पर ओ ए बराबर ओ बी है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी दोनों एंगल जो है ये दोनों बराबर हो जाएँगे। तो यहाँ से स्टूडेंट हम क्या कर लेंगे, एंगल ओ ए बी, क्योंकि दोनों बराबर हैं ये, तो दोनों को मिला के ओ ए बी बराबर क्या है, ओ ए बी बराबर ओ बी ए है, तो दोनों को हम जोड़ लेंगे तो दोनों को एक बराबर मान लेंगे, तो angle two, two O A B हो जाएगा, प्लस यहाँ से हो जाएगा आपका। अब हम इसमें से अगर निकालेंगे तो स्टूडेंट ये हमें पता है कि हमारा एंगल कितने का है, 60 डिग्री का है, तो 180 माइनस रिप्लेस करेंगे, साइड चेंज हो जाएगी तो कितना हो जाएगा, इसमें से माइनस कर लेंगे 120 हो जाएगा। अब देखिए 2 यहाँ से अगर हम एंगल करते हैं, angle O A B equal to कितना हो जाएगा, 120 upon two equal to student को कितना हो जाएगा, 60। तो यानी इससे हमें पता चलता है कि हमारे ट्राइंगल के तीनों एंगल जो हैं वो कितने के हैं, 60 डिग्री 60 डिग्री, तीनों एंगल ही जो हैं उनके हमारा नाप कितना आ गया, 60 डिग्री। अब देखिए जब तीनों एंगल ही 60 हैं तो it means ये कौन सा है, हमारा इक्विलेटरल ट्राइंगल है, यानी तीनों एंगल जो है वो हमारे इक्वल हैं। तो स्टूडेंट यहां पर जब अब इसका एरिया का हम फॉर्मूला लगाएंगे, देयरफॉर एरिया ऑफ ट्राइंगल कौन सा है हमारा, ओ ए बी जो है। अब, अब हमें ये पता चल गया कि ये कौन सा है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है, तो इसका फॉर्मूला कौन सा होता है हमारा, इस under root three upon four into क्या होता है, साइड का स्क्वायर। तो स्टूडेंट ये क्या हो जाएगी हमारी, साइड का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहां से देख लीजिए तो ये कितना हो जाएगा, square root three upon four into student इसकी साइड कितनी है, साइड है हमारी यानी रेडियस क्या है, रेडियस कितनी है हमारी 28 सेंटीमीटर, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 28 इंटू 28। तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा, हमें 28 इंटू 28 हो जाएगा, 4 से 28 को हम डिवाइड कर देंगे। तो 4 से अगर हम 28 को यहां से क्या करेंगे, हम 4 से 28 को हम कर देंगे डिवाइड, तो कितना हो जाएगा 7। तो यहां से इन दोनों की हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब हमारे पास आ गया 28 into seven under root three. तो स्टूडेंट इनकी 28 इंटू सेवन की हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा 196 अंडर रूट थ्री। स्टूडेंट देखिए सेवन एट जा इंटू टू कर देंगे, यानी 28 into seven equal to कितना हो जाएगा 196। ओके स्टूडेंट, तो हमारा ये सेंटीमीटर स्क्वायर में जो है हमारा किसका एरिया आ गया, हमारे ट्रायंगल का एरिया आ गया, ये वाला अंदर वाला जो एरिया है ये हमने फाइंड आउट कर लिया है। अब स्टूडेंट्स हमें करना क्या है, अब हमें अपने सेक्टर का एरिया फाइंड आउट करना है, यानी अब हमारा सेक्टर कौन सा, सेक्टर ओ ए पी बी। तो यहां से निकाल लेते हैं area, area of sector O A P B. O A P B का एरिया हम जो फाइंड आउट करेंगे तो यहाँ से स्टूडेंट क्या हो जाएगा, देखिए इसका जब हम एरिया निकालते हैं तो क्या होता है, theta upon three sixty into pi r square, यही होता है हमारा formula, theta upon three sixty into pi r square. तो यहाँ से स्टूडेंट थीटा की वैल्यू कितनी है, क्योंकि सेंटर पर एंगल कितने का बनना है, 60 का, तो 60 अपॉन थ्री सिक्सटी, यहाँ से इसे डिवाइड कर देगा तो कितना हो जाएगा वन अपॉन सिक्स इंटू क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. यहाँ से हम कर देते हैं one upon six into pi की वैल्यू कितनी है twenty two upon seven into r radius कितनी है twenty eight into twenty eight. तो स्टूडेंट यहाँ से भी क्या हो जाएगा, इसे हम डिवाइड करेंगे तो कितना फोर टाइम, अब हमें यहाँ से मिल जाएगा सिक्स है। अब हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं, ये टू से हम डिवाइड कर देते हैं थ्री टाइम, टू से डिवाइड करा इलेवन टाइम। तो स्टूडेंट हमारे पास यहाँ पे क्या रह गया, अब हमें यहाँ से मिला है eleven into four into twenty eight upon three. Okay student, तो अब हम इन सब की मल्टीप्लाई करेंगे, इलेवन इंटू फोर कितना हो जाएगा फोर्टी फोर, और फोर्टी फोर में अगर हम एट की मल्टीप्लाई करते हैं तो स्टूडेंट हमें मिल जाएगा one thousand two hundred thirty two upon three. अब स्टूडेंट हमें क्या करना है, one thousand two hundred thirty two को थ्री से हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा four hundred ten point six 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 centimetre. आगे तक ये सिक्स सिक्स चलता रहेगा सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट जो हमारे सेक्टर का एरिया जो है ओ ए पी बी का एरिया हमें फाइंड आउट हो गया। अब हमें निकालना किसका था, अब हमें इसमें से सेक्टर का आ गया, अब हमें सेगमेंट का एरिया फाइंड आउट करना है, सेगमेंट ए पी बी का, क्योंकि यही जो है हमारा ये एरिया क्या है, ये इसका डिजाइन है और हमें इसी का एरिया जो है वो फाइंड आउट करना था। तो अब स्टूडेंट अब हम निकालेंगे एरिया ऑफ सेगमेंट, तो हम यहां से निकालते हैं एरिया ऑफ सेगमेंट क्या है हमारा सेगमेंट है ए पी बी। एपीबी का जब हम एरिया फाइंड आउट करेंगे तो हमें क्या करना है, अपने टोटल सेक्टर के एरिया में से ए सॉरी ओ ए पी बी के एरिया में से, यानी area of O A P B minus triangle का एरिया, ट्रायंगल क्या है हमारा O A B minus triangle O A B. तो स्टूडेंट यहां से क्या होगा, ध्यान दीजिए, ये स्टेटमेंट हमें लिखने बहुत जरूरी है। इससे जो हमारा जो एग्जामिनर जो होता है, जो क्वेश्चन को चेक करता है टीचर, उसे समझने में बहुत आसानी होती है और हमारे नंबर बहुत अच्छे दिए जाते हैं हमें। तो कुछ लोग क्या करते हैं, उसे डायरेक्ट कर देते हैं, उससे स्टूडेंट आपके मार्क्स, मतलब आपका आंसर तो सही आएगा पर आपके मार्क्स थोड़े कम आएंगे। तो वो हम लोग सोचते हैं, स्टूडेंट सोचता है कि अरे यार क्वेश्चन तो हमने पूरा किया था पर हमारे मार्क्स क्यों कम आए, क्योंकि वो इस टाइप से स्टेटमेंट पूरा नहीं बनाते हैं। तो स्टेटमेंट ध्यान रखिए स्टूडेंट, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहां से स्टूडेंट दोनों के हम एरिया को जो है उनमें से माइनस कर देंगे तो स्टूडेंट हमारा फर्स्ट एरिया क्या आया है, हमारे सेक्टर का एरिया आ गया था हमने सबसे पहले अपना सेक्टर का एरिया फाइंड आउट कर लिया, तो हमारा <coughs> सेक्टर का एरिया कितना है 410.666 माइनस इसमें से क्या करेंगे हम अपने ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देंगे। तो यहाँ से स्टूडेंट देखिए 196 अंडर रूट थ्री की वैल्यू हमें दी हुई है यहाँ पर 1.7 है, तो हम एक काम करते हैं इसके अंदर क्या करेंगे 1.7 की 1.7 की मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 1.7 की अगर इसमें मल्टीप्लाई करते हैं हम यहीं पर कर लेते हैं 196 इंटू टू 1.7 स्टूडेंट, तो 1.7 की जब इसके अंदर मल्टीप्लाई आप करोगे तो हमें क्या मिलेगा 333.22 सेंटीमीटर स्क्वायर करके ये सेंटीमीटर, तो 333.22 सेंटीमीटर स्क्वायर हमें यहाँ से मिलेगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, दोनों की मल्टीप्लाई करके मैं डायरेक्ट यहाँ पे यही अप्लाई कर दे रहा हूँ, तो कितना हो गया 333.2। अब student one, four hundred ten point six six में से हम अपने दोनों एरिया को एक दूसरे में से जब हम क्या करेंगे माइनस कर देते हैं, तो स्टूडेंट हमारे पास अंतर कितना आएगा 77.466। आप चाहो तो इसे डेसिमल को खत्म करते हुए 4.7 भी इसे लेके यहीं पर हम खत्म भी कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए 77.44 जो आ जाएगा, ये हमारा डिजाइन का एरिया आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर में, यानी किसका आ गया, ये जो हमारा रेड जो डिजाइन है ये कॉर्नर की डिजाइन इसका आ गया। अब ऐसे ही हमारे पास में जो हमारा जो <coughs> राउंड टेबल का कवर है इसके अंदर ये 6 डिजाइन हैं। कितने डिजाइन है हमारे, छह कोनों पर एक एक डिजाइन है, 1 2 3 4 5 6। तो स्टूडेंट हमें करना क्या आएगा, टोटल एरिया जो हमें फाइंड आउट करना है अपने के लिए, तो total area, total area of design is equal to कितना हो जाएगा, एक डिजाइन में ऐसे 6 डिजाइन है तो 6 की मल्टीप्लाई कर देंगे, 6 इंटू, तो स्टूडेंट इसका एरिया कितना है, एक डिजाइन का एरिया है 77.466। तो स्टूडेंट <coughs> सॉरी 6 की मल्टीप्लाई हम इसके अंदर कर देंगे तो हमारा जो टोटल जो एरिया जो आ जाएगा 464.8 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ से जो एरिया जो है ये मल्टीप्लाई करके कितना आ जाएगा 464.88 सेंटीमीटर। तो स्टूडेंट हमारी कैलकुलेशन और वीडियो थोड़ी, अ, बड़ी ना बने इसलिए हमने कैलकुलेशन पहले से की हुई है, आप लोग इसे कैलकुलेशन पर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ से स्टूडेंट देख लीजिए हमारे, हमारे जो एरिया जो आ जाएगा, अ, जो टोटल डिजाइन का एरिया आ गया, छठों का, छह जो हमारी दे रखी है टोटल 6 का जो है एरिया कितना आ गया 464.88। अब हमारे इस एरिया का हमें एक रेट दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 0.35 पैसा पर सेंटीमीटर स्क्वायर इस डिजाइन को बनाने का मेकिंग चार्ज दिया हुआ है। तो हम अब हमें निकालना है कि टोटल कॉस्ट क्या आएगी इस डिजाइन को बनाने की। तो स्टूडेंट लिख लेते हैं हम total cost, cost of design making is equal to 0.35 into area of design, area of design. तो स्टूडेंट यहाँ से आप देख रहे हैं तो एरिया ऑफ डिजाइन कितना है, डिजाइन का एरिया कितना आ गया, तो हमारा है 464.8 इंटू क्या हो जाएगा, इसमें 3.35 की जो है 0.35 की कर देंगे मल्टीप्लाई। तो स्टूडेंट इस एरिया के अंदर हम 0.5 की जो मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 162.68 रुपीज। तो स्टूडेंट ये जो आ जाएगा एक सौ बासठ दशमलव छह आठ रुपए, यानी 162.68 पैसा। तो स्टूडेंट हमारा जो क्वेश्चन नंबर 13 है वो कंप्लीट हो गया है। आप एक बार इसे दोबारा से समझ लीजिए। सबसे पहले हमें करना क्या है, अपने क्वेश्चन के अंदर हमें जो हमारा ट्रायंगल है ओ ए बी, इसका एरिया फाइंड आउट करेंगे। फिर हम सेक्टर ए ओ पी बी का एरिया फाइंड आउट करेंगे। यहां से दोनों के एरिया को निकालने के बाद में क्या होगा, हमारा डिजाइन का एरिया आ जाएगा। जो ये जो हमारा सेगमेंट है, तो क्या करेंगे हम sector A O A P B minus इस ट्राइंगल का ओ ए बी का एरिया जो है इसमें से माइनस कर देंगे, तो हमारा जो सेगमेंट है, सेगमेंट का एरिया हमारा आ जाएगा ए पी बी का। तो स्टूडेंट इस जैसी जो ए पी बी सेक्टर जैसी जो है हमारी थ्री सेगमेंट्स हमें दिए हुए हैं, इसमें सिक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स की मल्टीप्लाई करने के बाद में टोटल एरिया आ जाएगा, टोटल एरिया ऑफ डिजाइन, और उसके अंदर उसकी कॉस्ट की मल्टीप्लाई कर देंगे। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका कंप्लीट है। अब नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं। स्टूडेंट्स हमारा अब क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, जो हमारी 12.2 का लास्ट क्वेश्चन है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, देखिए इसे। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो हमें दिया हुआ है एक फिर से एक सर्किल है जिस पर जो सेंटर ऑफ द एंगल क्या है हमारा पी है, रेडियस है इसकी आर। अब यहां से देखिए हमें करना क्या है, क्वेश्चन हमें क्या दे, दे रखा है, Tick the correct answer in the following the area of the sector of angle P। यहां पर एंगल P है और इस सेक्टर का एरिया हमें फाइंड आउट करना है। The the circle with the radius R, जिसकी रेडियस क्या दी हुई है हमें, कैपिटल आर दी हुई है। अब यहां पर स्टूडेंट हमें यह बताना है कि इसका एरिया का फॉर्मूला क्या बनेगा। हमें चार आंसर दिए हुए हैं, चारों में से कोई एक करेक्ट है वो हमें बताना है। सॉल्व नहीं करना है, बस थोड़ा सा हमें बताना है। अब आप चाहो तो थोड़ा सा उसे ड्रामेटिकली इसे सॉल्व भी कर सकते हैं, कोई न्यूमेरिकल वैल्यू हमें दी हुई नहीं है। तो स्टूडेंट यहां से देखिए हमें कैपिटल आर दी हुई है। अब हमें इसके जो है फोर ऑप्शन दिए हुए हैं। ए क्या है हमारा P upon theta two pi R, next B दिया हुआ है P upon one eighty pi R square, C दिया हुआ है P upon three sixty into pi R square, और जो डी दिया हुआ है P upon seven twenty into two pi R square. तो स्टूडेंट हम जानते हैं कि जो हमारा जो सेक्टर का जो होता है हमारा एंगल, उसका एरिया क्या होता है, area of the area of sector angle क्या होता है हमारा, 360 थीटा अपॉन 360 यहाँ पर यानी थीटा क्या होगा, जो भी हमारा एंगल बनेगा 360 इंटू क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, यही होता है। अभी तक मैंने यही आपको बताया। <coughs> अब यहाँ से देखिए हमें थीटा की जगह पर यहाँ पर एंगल क्या गिवन है, पी दिया हुआ है। तो स्टूडेंट यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा, P upon three sixty into क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. अब कायदे से अगर आप देखो तो ये हमारा आंसर होना चाहिए। अब हम इसे टैली करते हैं कि कौन सा ऑप्शन बन रहा है हमारा, पी अपॉन थ्री सिक्सटी। तो देखो पी अपॉन थ्री सिक्सटी कहीं है, P upon three sixty answer number C के अंदर है, बहुत अच्छी बात है। अब यहां से क्या होता है, जो इसका सर्किल का एरिया क्या होता है हमारा, पाई आर स्क्वायर, बट यहां पर पाई आर है, स्क्वायर नहीं है, तो it means सी भी हमारा नहीं है। नेक्स्ट पर चलते हैं, अब देखते हैं पाई आर स्क्वायर कहां है, पाई आर स्क्वायर यहां पे है, but P upon one eighty है, तो जबकि होता क्या है थ्री सिक्सटी है, ये भी हमारा गलत हो गया। तो स्टूडेंट हम यहां से दें अपना ऑप्शन नंबर डी पर चलते हैं। अब देखिए पी अपॉन थ्री सिक्सटी है, बट क्या है, टू पाई आर स्क्वायर है। अगर हम अब क्या करेंगे, अगर हम टू की मल्टीप्लाई यहां कर दें और टू से ही इसे डिवाइड कर दें, क्या करेंगे, टू से पाई आर में टू से हमने मल्टीप्लाई करी और टू से ही हमने डिवाइड कर दिया, तो स्टूडेंट क्या बन गया, पी अपॉन थ्री सिक्सटी की टू में करी तो मल्टीप्लाई कितना हो गया, सेवन ट्वेंटी इंटू क्या हो गया, इंटू हो गया टू पाई आर स्क्वायर, क्या हो गया, टू पाई आर स्क्वायर. अब अगर आप देखो तो हमारा जो, अगर टू से देखो टू को डिवाइड कर दोगे तो वापस कितना हो जाएगा, P upon three sixty into pi r square हो जाएगा। यानी जितने की हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं अगर उतने की डिवाइड कर देते हैं कभी कभार सिचुएशन के कंप्लीट बनाने के लिए, पर स्टूडेंट हमारा उसमें चेंज, आंसर में कोई चेंज नहीं होता। तो इसीलिए हमने क्या करा, टू से मल्टीप्लाई करा, टू से डिवाइड करा। अब देखो टू से टू कैंसिल करा तो वापस थ्री सिक्सटी हो गया और पाई आर स्क्वायर बन गया, यानी theta upon pi r square upon three sixty बन गया। तो इस कंडीशन में स्टूडेंट हमें क्या बन गया, P upon seven twenty into two pi r square हमारा आंसर जो है वो बन गया है। और ये जो हमें दिया हुआ है डी ऑप्शन में दिया हुआ है, तो स्टूडेंट डी जो ऑप्शन है वो हमारा आंसर का करेक्ट आंसर है। तो इसलिए स्टूडेंट हमारा करेक्ट आंसर क्या है, डी। तो स्टूडेंट हमारी एक्सरसाइज नंबर 12.2 कंप्लीट हो गई है। अब हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर 12.3 को सॉल्व करेंगे।